हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। English की आज की क्लास में हम Adverb पढ़ेंगे, जिसको हिंदी में क्रिया विशेषण बोलते हैं। दो दिन से आप लोगों की क्लास नहीं हो पा रही थी, इसका हम लोगों को बहुत खेद है, क्योंकि हमारा भी एग्ज़ाम है पंद्रह और सोलह को, ठीक है। पैट का एग्ज़ाम है, आप में से भी बहुत से लोगों का पैट का एग्ज़ाम होगा, पीईटी, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी के जितने भी पेपर होंगे उनका फॉर्म फिल करने के लिए आपको सबसे पहले पैट क्वालिफाई आप होने चाहिए, तभी आप उनका फॉर्म डाल सकते हैं। तो ये बहुत सारे बच्चों ने इस बार पैट का डाला है, तो आप लोगों का भी होगा। तो बस तीन चार दिन की बात है, पंद्रह और सोलह को पेपर है, तो तीन चार दिन आप लोग एडजस्ट कर लीजिए, थोड़ी कम वीडियो आ पाएंगी, तो परेशान नहीं होना है। जिम्मेदारी सिलेबस की हमारी है, सोलह से आपका अच्छे से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। हम एक दिन में तीन वीडियो भी अपलोड कर देंगे, तो आप उसके लिए परेशान मत होइए। जितना हो गया है तब तक आप उसको अच्छे से रिवाइज़ करते हुए चलिए, ठीक है। तो चलिए Adverb से स्टार्ट करते हैं। Adverb क्या है, इससे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने आपको वर्ब पढ़ा दिया था, ठीक है। वर्ब, नाउन, प्रोनाउन और एडजेक्टिव आपकी बहुत अच्छे से क्लास हो गई है, तो ये याद रखिए, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब और एडजेक्टिव, ठीक है। इनके काइंड्स भी अच्छे से याद कर लेना और इन सब की डेफिनेशन भी अच्छे से याद कर लेना। सीधे सीधे आपसे डेफिनेशन पूछी जाती है और ख़ासकर नाउन के जो काइंड्स हैं इनकी डेफिनेशन तो बहुत अच्छे से याद कर लेना, ठीक है, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन की डेफिनेशन आई हुई है, नाउन की आई हुई है, एडजेक्टिव की आई हुई है, तो यहाँ से आपकी डेफिनेशन आती ही आती है, ठीक है। इसके बाद अब मैं आपको जो Adverb पढ़ाऊँगी, प्रपोजिशन पढ़ाऊँगी, ठीक है, तो इनका क्या है, इनके यूज़ आते हैं। सेंटेंस आपको दिया जाएगा, फिल इन द ब्लैंक्स में आते हैं कि आपको यहाँ पर क्या भरना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मान लो टू दे दिया और टू दे दिया, तो इनमें डिफरेंस क्या है, कहाँ पर टू आना है, कहाँ पर ये वाला टू आएगा, तो इनमें जो डिफरेंस है इसी को, अ, अलग-अलग करने के लिए हमको Adverb और प्रपोजिशन पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। सीधे सीधे आपका यूज़ आता है वहाँ पर कि इनको कैसे हम फिल करेंगे, इनको समझने के लिए इनके काइंड्स भी आपको देखने पड़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं Adverb से, ठीक है। हिंदी में आपको Adverb पढ़ाया था कि क्या होता है, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द ही Adverb होते हैं। अब English में Adverb क्या है, तो an adverb is a word which is used to qualify adjective, verb, adverb, preposition and conjunction, ठीक है। तो यहाँ पर Adverb क्या है, जो भी आपकी चीज़ें होंगी, सिर्फ जो आपका क्या कहते हैं, अ, एडजेक्टिव हो गया, वर्ब हो गया, अ, प्रपोजिशन हो गया, कंजक्शन हो गया, इन सभी को, अ, बताने के लिए, एक्स्ट्रा इनके बारे में बताने के लिए, इनकी विशेषता बताने के लिए Adverb का यूज़ करते हैं, ठीक है। हालांकि यहाँ पर आप ये भी समझिएगा कि Adverb खुद की भी विशेषता बताता है, कहीं कहीं पर Adverb की विशेषता भी Adverb ही बताता है, ठीक है। देखिए सेंटेंस से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। विशेषता बताना बोल सकते हो या उसको डिस्क्राइब करना भी बोल सकते हो, उसके बारे में कुछ और जानकारी देना, ठीक है। जैसे Sita is a, uh, Sita is very beautiful, Sita सीता इज़ ब्यूटीफुल गर्ल, या अगर ये आ जाए आपके पास सीता इज़ ब्यूटीफुल, तो ब्यूटीफुल यहाँ पर क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। इतनी सी बात आपको समझ में आ रही है कि विशेषता बता रहे हैं ना कि सीता सुंदर है। अगर ये बोल दे Sita is very beautiful, Sita बहुत सुंदर है, यानी कि सुंदर की भी विशेषता बता दी कि बहुत सुंदर है, तो यहाँ पर जो वेरी है, ये बहुत जो है, ये क्या बता रहा है यहाँ पर, एडजेक्टिव की भी विशेषता बता रहा है, उसको भी डिस्क्राइब कर रहा है, यानी कि ये क्या हो जाएगा आपका वेरी, ये वेरी आपका हो जाएगा Adverb, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस में आइएगा, क्या है, Sita is a very good singer. Sita क्या है, एक अच्छी सिंगर है, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं ऐसे करूँ Sita is a good singer, तो गुड सिंगर यानी कि गुड हो गया आपका adjective. Sita is a very good singer यानी कि सीता बहुत अच्छी सिंगर है, यानी कि गुड की भी विशेषता बता दी, गुड के बारे में बता दिया कि क्या है, बहुत अच्छी है, यानी कि जो वेरी हो गया ये आपका क्या हो जाएगा, Adverb हो जाएगा, ठीक है। आई ड्राइव वेरी केयरफुली, तो जितने भी आपको एल वाई एल वाई वाले मिलते जाएँगे वहाँ पर आप इतना मतलब मोस्टली आपके एल वाई वाले क्या होते हैं, Adverb होते हैं, ठीक है। केयरफुली आपका Adverb है ये, ठीक है। सावधानी से चलने की बात हो रही है, ठीक है, और बहुत सावधानी यानी कि केयरफुली के बारे में भी बहुत बोल दिया, तो यानी कि ये, ये जो वेरी यहाँ पर है ये भी Adverb है और आपका जो केयरफुली वर्ड है ये भी Adverb है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, think carefully before you go, तो यहाँ पर जो बिफोर है आफ्टर है ये क्या होते हैं, दो जो आपके क्लॉज होते हैं या दो सेंटेंस होते हैं उनको जोड़ते हैं, ठीक है। आ, तो सम आप इसको बोल सकते हैं तरीके से, हिंदी में क्या होते हैं, संबंध बोधक अव्यय आपके, यानी कि जो जोड़ने का काम करते हैं, ठीक है, और इंग्लिश में ये होते हैं कंजक्शन, ठीक है। तो यहीं पर इसके आगे लगा हुआ है केयरफुली, यानी कि किसकी विशेषता यहाँ पर बता रहा है, किसके बारे में डिस्क्राइब कर रहा है, कंजक्शन के बारे में। तो Adverb का काम क्या है, सबके बारे में बताता है ये, ठीक है। जितनी भी चीज़ें हैं, एडजेक्टिव भी है, वर्ब भी है, प्रपोजिशन भी है, कंजक्शन भी है आपका, और खुद Adverb के बारे में भी ये बताएगा, ठीक है। अब हम आते हैं काइंड्स ऑफ Adverb की तरफ। तो Adverb के काइंड्स क्या क्या हैं यहाँ पर, ठीक है। काइंड्स आपसे स्पेसिफिक पूछे नहीं जाएँ कि कौन कौन से काइंड्स है, बस ये मैंने इसलिए बताया कि हाँ आप जैसे सेंटेंस में चीज़ें आती हैं तो आप पहचान जाएँ। देखो अब क्या है, ये चीज़ें आपको आगे भी हेल्प करेंगी, ठीक है। टेट का एग्ज़ाम दे देंगे, देंगे आप, सी टेट का देंगे, ठीक है। कोई भी आप एग्ज़ाम दें जहाँ पे थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है तो वहाँ पर भी ये आपको काम आएँगी, ठीक है। इसलिए ऐसा नहीं कि बस हम इतना इतना पढ़ लें और काम हो जाए। अगर आप थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा पढ़ भी लेंगे तो आपके लिए वो कोई नुकसान वाली चीज़ नहीं है, आगे सारा कुछ आपके काम ही आने वाला है। तो काइंड्स देखिए, Adverb ऑफ टाइम, टाइम लगा हुआ यानी कि किसके बारे में बता रहा होगा, टाइम का बोध करा रहा होगा। ये ऐसे वर्ड होंगे जो टाइम के बारे में कहीं ना कहीं बता रहे होंगे। तो देखिए पहला क्या है, नाउ, टुडे, सब समय को बता रहे हैं ना। डेली, नेक्स्ट डे यानी कि आने वाला दिन, सून जल्दी, ठीक है, रिसेंटली, शॉर्टली, ठीक है, लेट, लास्ट नाइट, ये ई बना हुआ है, आप लोग कंफ्यूज मत होना, L A T E late, ठीक है, इस टाइप से। अब देखिए यहाँ पर कैसे, ही ब्रिंग्स मिल्क डेली, या यानी कि वो क्या है, दूध रोज़ लेके आता है, ठीक है, रोज़ यानी कि टाइम को बता रहा है ना, डेली, रोज़ाना, प्रतिदिन, ये क्या हुआ, ये टाइम को ही तो बता रहा है ना। You may go now, तुम अब जा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो नाउ है ना, अब, ये भी क्या बता रहे हैं, समय को बता रहा है। ऐसे आपका टुडे, आज, ठीक है, ऐसे यस्टरडे आपका हो गया कल, ये क्या बताएंगे, समय को बताएंगे। तो ये क्या होंगे, ये Adverb ऑफ टाइम कहलाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Adverb ऑफ प्लेस। तो प्लेस आ गया ना, यानी कि जो स्थान के बारे में बता रहे हो, प्लेस के बारे में बता रहे हो, ऐसे वर्ड जैसे हेयर, यहाँ, वहाँ, ये होते हैं ना। तो हेयर हो गया आपका, देयर हो गया, in, out, up, down, inside, outside, somewhere, everywhere, indoor, outdoor, ये सब आपके क्या होंगे, ये सब आपके किसको बताएंगे, स्थान के बारे में बताते हैं। जैसे कम इन, ठीक है, come here, come go there, ये सब क्या है, देयर, हेयर, ये किसको बता रहे हैं, स्थान को, यहाँ वहाँ, ठीक है, अंदर बाहर, ठीक है। तो ये सब स्थान को बता रहे हैं, यही आपके क्या है, Adverb ऑफ प्लेस है। नेक्स्ट सेंटेंस में देखो, दे आर प्लेइंग देयर, वो वहाँ पर खेल रहे हैं, ठीक है। तो देयर जो है यहाँ पर क्या, वहाँ स्थान को बता रहा है, प्लेस को बता रहा है, ठीक है। तो ये Adverb ऑफ प्लेस कहलाएंगे। नेक्स्ट आते हैं Adverb ऑफ मैनर, यानी कि ये किसी चीज़ के या क्रिया के करने के ढंग को बता रहे होंगे। मैनर होता क्या है कि मतलब तरीका, कि काम हो कैसे रहा है। बोलते हैं ना कि आप में मैनर्स नहीं है या आप में मैनर नहीं है, तो क्या है वहाँ पर तरीके, ठीक है। तो कार्य को करने का जो तरीका होगा वही आपका क्या है, मैनर। तो ये क्या बताएंगे, जैसे मान लो कोई तेज़ चल रहा है, कोई धीरे चल रहा है, कोई तेज़ लिख रहा है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, काम करने का तरीका हुआ ना, चलने का तरीका हुआ ना, तेज़ चलना धीरे चलना, यही जो वर्ड है यही होंगे आपके Adverb ऑफ मैनर। जैसे slowly, carefully, hard, fast, loudly, bravely, well, ठीक है। ही वर्क्स स्लोली, वो काम कैसे करता है, धीरे धीरे, स्लोली स्लोली। तो यहाँ पर काम करने का ढंग है स्लोली स्लोली, यानी कि धीरे धीरे। तो जो स्लोली वर्ड हुआ ये क्या हो गया आपका, Adverb हो गया, ठीक है। वी वर्क हार्ड, कठिन काम हो रहा है ना यहाँ पर, जो काम है उसका तरीका क्या है, बहुत कठिन, हार्ड वर्क है ना। तो जो हार्ड हो जाएगा ना यहाँ पर, ये क्या हो जाएगा आपका, Adverb हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं Adverb ऑफ फ्रिक्वेंसी या फिर नंबर। तो फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी का मतलब क्या होता है, आवृत्ति, यानी कि बारंबारता, बार बार, कितनी बार, ठीक है। तो वही यानी कि संख्या को एक तरीके से आप अगर देखें उसको तो फ्रिक्वेंसी होती क्या है कि संख्या को बताना। आवृत्ति है क्या, बारंबारता है क्या, संख्या ही तो है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, तो वही तो है ये। तो इसमें क्या आते हैं आपके once, twice, again, always, never, seldom, hardly, rarely, sometimes. तो ये हैं ऑलवेज यानी कि हमेशा, हमेशा का मतलब क्या है, बार बार, वही वही काम होगा हमेशा, नेवर कभी नहीं, ठीक है। तो ये क्या बता रहे हैं, संख्या ही तो है एक तरीके से। जैसे देखिए यहाँ पर he has not seen me once, तो यहाँ पर वंस का क्या है, यानी कि एक बार, यानी कि वो संख्या बता रहा है एक बार, ठीक है। वी आर ऑलवेज हैप्पी, तो ऑलवेज यानी कि हमेशा, तो ये क्या बता रहे हैं, फ्रिक्वेंसी को बता रहे हैं, नंबर को बता रहे हैं। ये आप, आपकी क्या हो जाएंगे, Adverb ऑफ मैनर हो जाएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट आएगा आपका Adverb ऑफ क्वांटिटी या डिग्री, ठीक है। देखो क्वांटिटी क्या होता है और नंबर, इन सबको आप समझ जाएंगे कैसे डिफरेंस करेंगे। क्वांटिटी की जब भी बात आएगी यानी कि वहाँ मात्रा की बात आ रही होगी, उनको हम काउंट नहीं कर सकते उन चीज़ों को। अगर हम उनको काउंट कर लेते तो हम उनको नंबर में ऐड करते ना, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, क्वांटिटी जब हम वर्ड यूज़ कर रहे होंगे यानी कि वो जो चीज़ होगी या जो भी वहाँ पर आ रही होगी वो क्या होगी, उसकी मात्रा होगी, हम उसको काउंट नहीं कर सकते कि एक है कि दो है कि चार है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर, जैसे यहाँ पर आपके आ जाएंगे too, very, little, quite, enough, rather, almost, few. तो ये वर्ड आपके क्या हैं, Adverb ऑफ क्वांटिटी हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस, सेंटेंस देखिए क्या है आपका, he is too careless. Careless क्या है, लापरवाही, ठीक है। और टू मीन्स क्या है कि वह बहुत लापरवाह है, ठीक है। लापरवाह की भी विशेषता होगी कि बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो टू है ये क्या है, इसका मतलब है बहुत, ठीक है। जैसे वेरी होता है ना बहुत, वैसे too, he is too slow या ही इज़ टू फास्ट, यानी कि बहुत फास्ट है, बहुत स्लो है, ठीक है। तो वहाँ पर हम टू का Adverb का जब यूज़ करेंगे तो ये वाला टू आएगा, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पर, अ, ये सेंटेंस हो गया आपका, यानी कि टू यहाँ पर क्या है, Adverb है। नेक्स्ट क्या है आपका, our work is almost complete, यानी कि हमारा जो काम है वो क्या है, लगभग पूरा हो चुका है। काम की मात्रा को बता दिया कि लगभग काम हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट भी क्या है आपका, Adverb है। ये देखिए आपका 2019 में आया हुआ है, he is dash slow to win the race. अब आप यहाँ पर खुद ब खुद बता सकते हैं मुझे कि यहाँ पर क्या फिल होगा, ये टू आएगा या फिर ये टू आएगा, ठीक है। तो इसको आप खुद से करना और कमेंट सेक्शन में मुझे टाइप करके बताना कि यहाँ पर क्या आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम Adverb ऑफ सर्टेनिटी, यानी कि निश्चितता को बता रहा होता है, काम की निश्चितता का बोध करा रहा होता है, क्रिया की निश्चितता का। काम और क्रिया है क्या, क्रिया है क्या आखिर, काम का करना ही तो क्रिया है ना, तो वही है यहाँ पर। इसके एग्जाम्पल देख लो, सर्टेनली, श्योरली, ऑब्वियसली, डेफिनेटली। तो यहाँ पर क्या है, डेफिनेटली बोलते हैं यानी कि डेफिनेट, यानी कि निश्चित है काम होना, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर निश्चितता का आ रहा होगा, हाँ, वहाँ पर आपका क्या मिलेगा। और देखिए मोस्टली वर्ड्स आपके क्या हैं, एल वाई वाले हैं, तो आप Adverb को इस तरीके से भी पहचान सकते हैं। नेक्स्ट है आपका इंटेरोगेटिव Adverb. तो ये कहाँ से आए हुए हैं आपके, ये आपके वहीं से आए हैं जहाँ आपने प्रोनाउन पढ़े हुए थे। तो जो वहाँ पर आपने इंटेरोगेटिव प्रोनाउन पढ़े थे बस वही आपके सारे हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, जैसे हाउ, डब्ल्यू एच फैमिली, यही सब आपके इंटेरोगेटिव Adverb है। यानी कि जब ये Adverb की तरह काम करेंगे तो वहाँ पर ये आपके क्या हो जाएंगे, इंटेरोगेटिव Adverb हो जाते हैं, ठीक है। वॉट हो गया, वाई हो गया, हाउ हो गया, ठीक है, वेयर हो गया। जैसे हाउ मैनी बॉयज़ आ जाए आपका, हाउ मैनी बॉयज़, ठीक है। तो बॉयज़ आपका यहाँ पर क्या है, नाउन, मैंने यहाँ पर एडजेक्टिव बन जाएगा और एडजेक्टिव के आगे भी क्या लगा है, हाउ लगा है, तो ये हाउ आपका क्या हो जाएगा, इंटेरोगेटिव Adverb हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अब इनको देख लीजिए, समझ लीजिए। पहले सेंटेंस क्या है, when does he get up. अब व्हेन का यूज़ हम कब करेंगे, तो जब आपको समय बताना होगा, टाइम की बात कर, हो रही होगी कि वह कब उठता है, वह कब जाता है, वह कब खेलता है, यानी कि टाइम पूछा जा रहा है ना यहाँ पर। और यहाँ पर ये भी चीज़ ध्यान रखिए, इंटेरोगेटिव यानी कि प्रश्नवाचक शब्द आ रहा है, यानी कि यहाँ पर पूछने का सेंस निकल रहा होगा, यानी कि क्वेश्चन का सेंस आ रहा होगा, ठीक है। इंटेरोगेटिव शब्द लगा हुआ है, यानी कि यहाँ पर आपको सीधे सीधे समझ में आना चाहिए कि क्या है कि प्रश्न पूछा जा रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो वैन है वो क्या हो जाएगा आपका, टाइम को बता रहा है और इंटेरोगेटिव Adverb. ऐसे ही हाउ आर यू, तुम कैसे हो, यानी कि तुम्हारी अवस्था के बारे में पूछ रहा है, मैनर के बारे में पूछ रहा है कि किस हिसाब से रह रहे हो, किस तरीके में हो, ठीक है। तो वो आपका हो जाएगा यहाँ पर जो हाउ है वो क्या है आपका इंटेरोगेटिव Adverb. ऐसे ही वेयर डू यू लिव, यानी कि स्थान को पूछ रहा है, ठीक है। वेयर डू यू लिव, तुम कहाँ रहते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो वेयर है क्या है, ये स्थान बताएगा कि हाँ यहाँ रहते हैं, वहाँ रहते हैं, आगरा रहते हैं, दिल्ली रहते हैं, जो भी आपका स्थान को बताएंगे ना वहाँ पर। तो यहाँ पर जो वेयर है वो क्या है आपका इंटेरोगेटिव Adverb है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम रिलेटिव Adverb पर। तो रिलेटिव से आपको समझ में आ रहा है ये क्या कर रहे होंगे, संबंध यानी कि जोड़ने का काम कर रहे होंगे, ठीक है। तो जब इंटेरोगेटिव Adverb दोनों क्लॉज को जोड़ने लगे, कौन से इंटेरोगेटिव Adverb ही तो जोड़ेंगे। आपने प्रोनाउन में ही पढ़ा था कि ये क्या थे आपके जो जितने भी इंटेरोगेटिव प्रोनाउन थे वही आपके आ जाते थे रिलेटिव प्रोनाउन में, जो जोड़ने का काम करते थे। जैसे हु आपका था, ठीक है, हुम था, ये बीच में लग के जोड़ते थे ना दो सेंटेंस को या दो क्लॉज को, सेम आपका वही वही यहाँ पर है। अब वहाँ पर क्या था, जो आपका ये प्रोनाउन की तरह जब कार्य कर रहे होंगे ना, तो इनके आपके पीछे क्या मिल रही होगी, हेल्पिंग वर्ब मिल रही होगी, ठीक है। और जब यहाँ पर इंटेरोगेटिव सॉरी Adverb की तरह काम करेंगे, रिलेटिव Adverb की तरह, तो यहाँ पर आपको सीधे सीधे क्या मिल रहा होगा, नाउन या प्रोनाउन कुछ भी मिल रहा होगा, ठीक है, नाउन या प्रोनाउन मिलेगा। तो देख लीजिए, I don't know where he has gone, where आपको मिला, जोड़ने का काम कर रहा है, इसके पीछे आपको सीधे ही मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है I know the time when the accident took place, ठीक है, मैं वो समय जानता हूँ जब एक्सीडेंट टुक प्लेस उस स्थान पर हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर जो वैन है वो क्या है, एक्सीडेंट के आगे लगा हुआ है, एक्सीडेंट यहाँ पर क्या है, नाउन है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप फाइंड कर सकते हैं। अब मेन हम बात करेंगे कि हमारे मतलब क्वेश्चन कैसे आने हैं, ये चीज़ भी तो हमें पता होनी चाहिए कि हमें एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा कैसे। तो एग्जाम में आपका जो क्वेश्चन आया हुआ है वो इस तरीके से आया हुआ है, ठीक है। इस तरीके से आपके क्वेश्चन आने हैं। अब इतनी सी चीज़ को बताने के लिए, या अगर मैं आपको सीधे सीधे बता देती कि इसमें यहाँ पर ये लगा दिया, यहाँ पर ये लगा दिया, तो आपको समझ में नहीं आता, ठीक है। बाई चांस अगर आपको ये दे दिया जाए अंडरलाइन करके ही इज़ टू केयरलेस, यहाँ पर टू क्या है, नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, Adverb है, क्या है, तो अब आप बता पाएंगे कि ये आखिर है क्या, ठीक है। ऐसे ही आपका और भी कोई एडजेक्टिव आ जाए, ठीक है, कुछ भी एडजेक्टिव में पूछ लिया जाए आपसे, ठीक है, तो वो आप उस चीज़ को बता पाएंगे कि जैसे मान लो एक सेंटेंस में दे दे दूँ आपको, Radha is a very beautiful girl, तो यहाँ पर वेरी क्या है, तो इस चीज़ को आप अपने हिसाब से बता सकते हैं कि अब ये क्या है। इन चीज़ों को आपको पहचानने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाए, मान लो पाँच छः लाइन का, वहाँ पर आपसे ये बोल दिया जाए कि जितने भी इसमें Adverb आ रहे हैं उनको छांट के लिखिए, या जितने भी एडजेक्टिव आ रहे हैं उनको छांट कर लिखिए आप, या वर्ब को अलग करिए, तो इन चीज़ों को जब आप पढ़ लेंगे तो आराम से आप समझ पाएंगे कि अरे कहाँ पे वर्ब आ रही है, कहाँ पर एडजेक्टिव आ रहा है, कहाँ पर नाउन आ रहा है, ठीक है। एडजेक्टिव की तो सीधे सीधे आपकी पहचान मैंने आपको बता दी, जहाँ भी आपको नाउन दिख जाए, नाउन से पहले वाला आपका क्या होगा, एडजेक्टिव ही होगा, ठीक है। कभी कभार आपको नाउन नहीं मिलेगा और एडजेक्टिव हो सकता है, लेकिन मोस्टली आपको कंडीशन ऐसी मिलेंगी जिसमें नाउन से पहले आपका जस्ट पहले एडजेक्टिव आएगा। मतलब ये मान लो एडजेक्टिव और नाउन में बहुत गहरी दोस्ती है, मतलब अलग-अलग आएंगे नहीं, बहुत ही कम कंडीशन में आ सकते हैं, लेकिन बहुत आपका मतलब ऐसी जगह होंगी जहाँ पर वो दोनों साथ ही आएंगे, तो आप सीधे-सीधे एडजेक्टिव को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे आपके प्रपोजिशन के साथ, ठीक है। जितना हो गया उसको करते हुए चलिए, बस तीन चार दिन की प्रॉब्लम है तो आप लोग इतने दिन तो एडजस्ट कर ही सकते हैं, ठीक है। आप लोगों का भी एग्ज़ाम होगा पंद्रह सोलह में, बहुत से बच्चों का पेपर है, तो ठीक है, तीन चार दिन आप लोग थोड़ी सी परेशानी उठा लीजिए। मिलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.